कर दोस्तों स्वागता आपका अपनी यूटूब चैनल में तो दोस्तों जैसे कि आपको पता माश्टर दीनिम्बुक का पूरा स्वोलिशन कर रहे हैं हमारे चेप्टर चला बिल डिलेशन ठीक है जिसके हम एक क्लास कंप्लेट कर चुके हैं यह दूसरी ग्लास है तो दोस्त करें तो दोस्तों को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करते हैं पहला कोशन पहला कोशन बोलता है यह और भी भाई हैं दोस्तों मैंने आपको बोला था भाई बेहन और पतनी ठीक है सारे क्याइज एक लाइन मातें ठीक किसमातें एक लाइन में धिधान रखेंगे एकी लाईन माने सरे आपने वह अर्भी भाई हैं दोस्तों मैंना बनाया ए और B क्या दे भाई थे तो पुरुज के ओपर क्या चिन नाना है पिलस मैंने आपको पहली वीडियों बता दिया था ठीक है E पुत्री है F की तो E और F का भी रिलेशन नहीं बता हमे इस पर ये पता है F पत्नी है B की F पत्नी है B की दोस्तो B की पत्नी के लिए मैंने क्या बताया था पत्नी के लिए दो लाइन कब्रियों करेंगे कोन है F F पत्नी है किसकी B की तो पत्नी के लिए माइनस नहीं लेगे क्योंकि महिला ठीक है दोस्तो आगे F फिर यहां पर हम पीछाएंगे यहां पर जो हमने लाइन पड़े थी ये पुत्री है F की ये पुत्री है F की दोस्तों ये पुत्री है F की मैंने के बताया था पुत्र पुत्री नीच आएंगे और माता पिता उपर आएंगे ठीक दोस्तों तो पुत्री है मतलब ये पुत्री है F की कोई दिकत नहीं है तो इ एसे क्या सम्मंद है? दोस्तों E का A से क्या सम्मंद पूछा इसने ये आमको रिलेशन ये वाला रिलेशन आपको बताना नहीं ठीक है दोस्तों बहुत आसानी सी पता सकते हूँ आप देखते ही स्थित्र को पता लग जाएगा आपको क्या पता लग जाएगा भी आपको भाई था भी आपको भाई था ठीक है भाई की वाई थी एफ तो भाई की पत्नी आपकी क्या लएगी आपकी क्या लएगी और भावी की लड़की आपकी क्या लएगी आप बोल दो कि भावी लड़की भतीज लएगी ठीक है भावी आप यह भाई की लड़की क्या लएगी 32 लेगी तो अप्सिन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसल था ठीक है अप्सिन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसल था और वैसे भी आप देखते इस को लगा सकते थे कोई ज्यादा हाट कोशन नहीं था पर आपको तरीका आना चाहिए क्योंकि बहुत बहुत अच्छे लेविल के कोशन आएंगे अभी अभी तो हमारे नॉर्मल कोशन ये चल रहे हैं ठीक है एक बाद आप तरीका सिख जाओगे तो आपको कहीं वे दिक्कत नहीं आईगी अगला कोशन देखेंगे अगला कोशन में काफ़ी आसान कोशन है इसने दिया है ए बी का भाई है दोस्तो इसने बुला ए बी का भाई है B का भाई कोन है A दोस्तों ये तो clear है A का gender clear है A B का भाई है कोई दिक्कत नहीं होनी सी आगे बोलागा B C का भाई है B किसका भाई है यो है ये C का B C का भाई है यहां तो कोई दिक्कत नहीं होनी सी भाई बेन सारे एक लाइन मा आते हैं और आपको पतनी है, ठीके, C, D का पति है, C, D का पति है, D का, पति बतनी के दो relation, ये दो लाइन्स उ दिन करेंगे, D, क्या है, C, D का पती है, C जो है, पति है, किसका, D का, तो D के ओपर, माहिनस है, ठीके, C, D का पती है, इसका मलब D पतनी है यहां तक किसी श्रण को कोई दिक्कत नहीं होनी चीए आगे देखेंगे E, A का पिता है E, पिता उपर आएगा E, A का पिता है यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चीए फिर इसने बुझा D और E का सम्मन बताईए मुझे यह बताओ इसके E के यह भी पुत्र है यह भी पुत्र है, यह भी पुत्र है ठीक है, पुत्र की पतनी पुत्र की पतनी क्यलाएगी पुत्र बदू ठीक है, क्यलाएगी पुत्र बदू ओप्स नमर B हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा आप देख सकते हो ठीक है E के ये तो तीन पुत्र है ठीक है E के तीन पुत्र है ये ठीक है फिर C का विवा किसे हुआ D से तो पुत्र का विवा जिसे हुआ है वो कौन लेगा E का आप बोलोगे सब पुत्र बदू मतलब पुत्र की बहू पुत्री की बहु क्यों क्या बोलेंगे पुत्र बदू उप्सनम भी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा कोई दिक्कत यहाँ पर होने इन्ची यह बिल्कुल आसान कोश्चन था आप देखते बना सकते थे ठीक है अगला कोश्चन देखेंगे यूपे पअज पुत्री है दोस्तो बेकी पुत्री यह है यह तो के लियर है एक अजेंडर के लियर है A, B की पुत्री है बना दी आप नहीं हाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चीए A, B की पुत्री हो गई ठीक है दोस्तों पुत्री मैं आपको बता है पुत्र पुत्री नीच आएंगे ठीक है मादा पिता उपर आएंगे फिर ऐसे ही आप चलते रहोगे जैसे जैसे तो question आएंगे मेरे recording चलते रहा ना आपको कोई question कभी गलत नहीं होगा आग वहला है B C की माँ है B C की माँ है इसने के वहला दोस्तो B C की माँ है इसका मतलब यह माँ है किसकी C की इसका मतलब एक और लड़की लड़का होगा इसका लड़की होगा है लड़का होगा C की माँ है यह तो के लिए रहे C की माँ है B C की मा है मतलब C इसका बच्चा है ठीक है लडकी लडका कुछ भी हो सकता है जैनेटर के लिए नहीं है आगवलेंगों D C का भाई है D C का भाई है D यह भाई है किसका C का यहाँ तक लिए रहे D C का भाई है बताईए कि D D का A से क्या रिष्टा है? दोस्तो, मैंने बताई तक एक लएन में क्या बात नहीं है सब भाई बेहन तो ये भी इसका, ये भी इसकी बेहन होगी, ठीके? अब आपको C का जेंटर के लिए नहीं कोई दिक्कत नहीं है तो लड़की होगा या लड़का होगा, ठीक है, है तो भाई बेहनी, तो इसने बुज़ा है, बदाई कि D का A से, A से, ठीक है, तो एका कॉन लएगा यह, मैंने बदाःते हैं की लैन में सारे क्या टें भाई बेहन, ठीक है क्या हो जाए इसने बदाए कि D का A से तो A से क्या समन्द होगी इसका ये कौन होगी है पहले सिल लगवा इस पर आप बोलो कि सर भाई होगी होगी है अप्सन नमर C हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं होनी चीए ठीक है ये तीनों जो हैं D, C, A किसके बच्चे हैं ये B, K किसके बच्चे हैं B, K तो आसाने से याद रखेंगे ये बिल्कुल आसान कोश्चन है ठीक है एक बार आप इस टाइब को समझ गे ना तो कभी कोश्चन गलत नहीं करोगे अगला कोश्चन देखेंगे तो दोस्तों ये भी बहुत आसान कोश्चन ठीक है समझने की कोशिश करेंगे समझते रहना बच में इसा ठीक है कहीं भी आपको प्रोलम होती है तो मुझे कमेंड करके बताना तो दोस्तों इसमें क्या बो D की बेहन है अब इतना तो आप सीखे गई हो rec的 बना सकती हो ठीक है कोई दिक्कत नहीं होने शिये इम डिका पिथा है तो पिता जी उपर आएंगे M D का पिता है कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं हो नहीं है अभी D का जेन्टर के लिए नहीं है और B का और M का जेन्टर के लिए रहे ठीक है दोस्तों आगे बोलाए N M की बेहन है M की बेहन है कौन N तो बेहन भाई साइड माते हैं आपको पता है ठीक है एन एम की बहन है कोई दिक्कत यहां पर नहीं है बी का एन से क्या संबंद है दोस्तों आप इतनी आसानी से बता सकते हो इसको इतनी आसानी से बता सकते हो विल्कुल आपको कुछ डाउट होने ही नहीं चीए इसमें तो इसमें आपको कुछ डाउट नहीं होने चीए आपने क्या पूछा है B का N से दोस्तों N से पूछा है किसका समध इसका B का ठीक है दोस्तों आप कोगे आप क्या कोगे भाई है ये ठीक है ये तो M तो भाई है N का भाई के फिर दो बच्चे हैं एक तुरी D है और एक B है एक D है और एक B है तो भाई का भाई की लड़की हमा बहतीजी, option number C हमारा correct answer हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल आसान था न, एक तो इसका M का एक तो बच्चा D था, ठीके, और एक लड़की इसकी B थी, एक लड़की B थी, तो एक लड़की जब B थी, तो N का सम्मन भूजा था, N से भूजा था B का सम्मन, ठीके दोस्तों, तो आ अगला question देखेंगे, काफी आसान question है, ये भी ठीक है, बस question पढ़ते रहना, और मेरी according तुमको चलते रहना, बिल्कुल कहीं दिक्कत ने आएगे, एक बार सीखने कोशिस करो, बस सीख जाओगे ना, फिर कहीं भी दिक्कत ने आने वेली, कैसे भी question जाए, कितना भी hard, आसा करेंगे, directly clear देखा है, M, D की बेहन है, D की बेहन कोन है, M, यहाँ से clear है, M, D की बेहन है, D का जेनिटर clear नहीं है अभी, R, D का भाई है, ये R होगा, D का भाई है, D का भाई है, क्योंकि दिक्कत नहीं है, F, M का पिता है, F F M का पिदा है तो पिदा जी उपर रहेंगे और T R की माता है T जो है माता है R की यहां भी कोई दिक्कत नहीं तो D का T से क्या सम्मंद है तो D का T से क्या सम्मंद है दोस्तों एक क्वेशन रोड मैं आपको खिलिया कर देता हूँ यहां पर आप मैं आपसे कहूँ यह कौन है तिनो तो आप कहूँगे यहापको और यहापको ज Syria कोई दिक्कत नहीं है पता है सब को ठीगे और मैं आपसे कहूँ यह इसकी मा माँ है और यह पिताजी है ठीक है तो आपस में कौन हो यह दोनो आप बोलो या आपस में पति पतनी होगी है हमारे माता पिताजी होगी है तो इसने क्या पुछा है इसने पुछा D का T से क्या invade दोस्तो T से क्या समढदा आप कहोगे तर T का या तो लड़की होगी है या लड़का होगा जैनेटर के लिए नहीं है तो बेटा होगा या बेटी होगी ठीक है टी से कैसे मनें डी का तो आप बोलोग सरी या तो बेटा होगा टी नहीं या तो डी बेटा होगा या बेटी होगी ठीक है यहां पे इसने बोला ना डी का टी से कैसे मनें तो टी से बताना है तो टी का कौन होगा यहां बोलोग सरी य तो इसका डॉटह नहीं है ठीके दो तो यह तो बेटा और नहीं दिया होло तो बेटा यह बिल डिटी तो हमारा बस् buenas स्थ ऑइए टी कहां पर यहां पर में नहीं दिया है एक और ऑप्शुम है डिया थिक थी के तो हम बेटा ये बेटी इस तरीके से कोई हमारा option होता तो हम उस option को किलिक कर देते ठीक है पर ये हमारा option नहीं था इसलिए हम किस option के साथ जाएंगे जानगरी अधूरी के साथ ठीक है तो मुझे लगता है आपका डाउट क्लियर हो गया हो ठीक है दोस्तों अगला question देखते हैं टीका भाई के है टीका कौन है भाई के है टीका भाई के है टीका भाई बना दिया के कोई दिककत नहीं भाई है तो उसके उपर पिलेशीन तीका भाई के है के की मा एम है तो उस्तों के की मा है तो उपर आएगी के की मा एम है के लिए रहा तो कोई दिककत नहीं सारे question नहीं कोई दिक्कत नहीं डवलु का टीसे क्याания सममन्द है डवलु का टीसे दोस्तों की समतना T से, T से बताना है इसका समन, दोस्तों आप को होगे, T की को नहीं है, M, T की को नहीं है, आप बोलोगे, मम्मी का भाई क्या लाएगा, आप बोलोगे, M, क्या बोलोगा, मामा, तो अप्सन नमर A हमारे करेक्ट टांस रो जाएगा, option number A हमारा correct answer देख 30 को लगा सकते थे ठीक है कितना आसान question है न क्योंकि M के दो बच्चे थे एक तो T था और एक के था ठीक है तो इसने बुझा T का T से T से W का क्या संबन दे ठीक है या बुझा W का T से क्या संबन दे दोस्तो तो T से बताना था तो मम्मी का भाई क्या लगेगा हमारा आप बोले उसर मामा लगेंगे तो मामा option नमर A हमारा correct answer हो जाएगा दोस्तो अगला question देखेंगे यह रगता है आपका doubt के लिए रोड़ रहा होगा फिर भी अगर दोस्तों अगर कोई आपको फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मुझे comment करी जो रोगता ना ठीक है मैं उस कमी को दूर करने की कोसिस करूँगा फिर मैं जितना मेरे तरफ से हो पाता है उतना करने की कोसिस करता हूँ क्योंकि आपको बता मेरे पास इतनी सूविदा नहीं है जो मैं आपको लाइब आकर पढ़ाता तो उसका कुछ अलगी होता ठीक है क्योंकि सारे डाउट जबी के लिए अगर पता में आपको अब इस टेम मुझे आप क्योंकि मैं आपको फेस टू फेस नहीं बढ़ा पाता तो इसलिए मुझे आपको पता नहीं चलता कि आपके साँज में आ रहा है यह नहीं आ ठीक है जब अकर याई ए और भी बहने हैं दोस्तो आगे देखेंगे कि डी की माता ए है दी की माता ए है तो दोस्तो डी की माता जो हो ए है इसका मतलब डी इसका पुत्र होगा या पुत्री होगी D की माता A है तो D की माता A होगी कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है B की पुत्री C है दोस्तो B की पुत्री C है B की पुत्री C है कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं है आगर बोला जो F से बिवाहित है जो कौन? C इसने बोला B के पुत्री C है जो F से बिवाहित है मतलब C F से बिवाहित है तो F के साथ इसका बिया हुआ है इसका मतलब साधी हुई है किसके साथ F के साथ F से बिवाहित है तो C पत्नी है तो F कौन सा होगा पती होगा इसका के लिए रहे हैं पर डाउट किसी को नहीं होना चीए A का पती G है A का पती G है A का पती G है कोई दिक्कत यहां पर नहीं होने चीए A का पती G है और A और G पती पतनी हो गई दिक्कत नहीं है आगे फिरिशना बोला है तो C का D से क्या संबन दे तो C का D से क्या संबन्द है दोस्तों इन दोने में आपको संबन्द बताना C का D से किस से D से संबन्द बताना दोस्तों तो मैं कहता हूँ मैं कहता हूँ यहाँ पर पोज़ने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा D की कौन है ये मम्मी आप बेमे की कोन है ये आप बोले खिर ममे की बेहन मतलब मौसि है तो यह कोन हो कई कोई किलिर ली अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता तो मुझे कमेंड करका बताएंगे अगर वीडियो अच्छे लग तो वीडियो को लाइक करेंगे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेंगे ठीक है दोस्तों और कोई भी कह रही हो तो मेरे किरम जैनल को जोइन कर लेंगे और वहाँ पर मुझे को कमेंड करके बता देंगे कि सब्सक्राइब को आ रही है ठीक है दोस्तों जितना मुझे से हो सकेगा मैं उतना करूंगा तो आज के लिए इतने ही मिलते हैं कल न्यू वीडियो के साथ झाल